Hey family welcome to my channel Sona style corner और मैं हूँ सोना। नमस्ते, कैसे हो आप लोग? आई होप सब बढ़िया होंगे, अच्छे होंगे। सो, आज मैंने आपको बताया था पहले पार्ट वन जिसमें मैंने हल्दी लुक क्रिएट करा था और आज गरबा है संगीत बोल सकते हो तो आज संगीत के लिए मैं तैयार हो रही हूँ। तो सबसे पहले मैंने अपना फेस क्लीन कर लिया वॉश कर लिया है एंड मैंने मॉइस्चराइज़र लगाया है। आप कोई भी मॉइस्चराइज़र लगा सकते हो जो आपके पास हो। उसके बाद मैंने लग, लगाया यहाँ पे पाउडर और इसके बाद मैं अपनी आईब्रोज़ को फिल कर दूँगी। मैं बहुत जल्दी जल्दी आपको बता रही हूँ बिकॉज़ हम लोग ऑलरेडी लेट हो चुके थे तो इसलिए फटाफट फटाफट मैं कर रही हूँ ये वाला मेकअप। एंड मैंने अपनी आईब्रोज़ को फिल ब्राउन कलर से करा है ब्लू हेवन का जो मैंने लास्ट टाइम आपको बताया था वही। और ये है काजल। एक्चुअली मैं ना नई वाली काजल ढूंढ रही हूँ वाइट कलर की अभी मैं लेके आई। क्योंकि ऑनलाइन मैंने सोचा था मंगवाऊँगी, मुझे स्विस ब्यूटी की मंगवानी थी, लेकिन आ, वो बहुत लेट डिलीवरी करने वाले थे तो इसलिए फिर मैंने लोकल मार्केट से ही ले ली। एंड जब मैंने ये काजल लगाया ना तो वो काजल इतना दिख नहीं रहा था, क्योंकि हल्का सा ब्लैक काजल था ये ऑलरेडी मेरी आँख में तो वो थोड़ा ग्रे कलर लग रहा था, एकदम जो प्योर वाइट कलर होना चाहिए वो नहीं दिख रहा था। तो मैंने फिर उसके ऊपर ब्लैक कलर का काजल लगा लूँगी मैं। सो अब मैंने जो आउटफिट है मेरा वो है डस्टी ग्रीन कलर बोल सकते हो आप पिस्ता कलर तो उस टाइप का कलर है तो इसलिए मैंने ग्रीन कलर का लाइनर लगाया है यहाँ पे। एंड ये आप देख सकते हो, मैंने ग्रीन कलर का लगाया है लाइनर। तो ये आपको इतना दिख नहीं रहा होगा कैमरे में, लेकिन वैसे फेस टू फेस देखो तो काफ़ी अच्छा ग्रीन कलर दिख रहा था। और मैंने जो हल्दी लुक वाला जो मेरा वीडियो है, मैं उसका भी लिंक दे दूँगी डिस्क्रिप्शन में तो डिस्क्रिप्शन ज़रूर चेक करिएगा। तो और है ना, मैं कुछ सामान आने वाला है, उसको टाइम लग रहा है तो मैं लोकल मार्केट से कुछ सामान लेकर आई हूँ, कॉस्मेटिक का, कटलरीज काफ़ी कुछ लेकर आई हूँ तो मैं उसका भी एक अलग से वीडियो लेकर आऊँगी, बहुत ही जल्द लेकर आऊँगी। ये शादी से जैसे मैं फ्री हो जाऊँगी तुरंत मैं आ, मेरा वही वीडियो आएगा लोकल मार्केट शॉपिंग का, तो ज़रूर देखिएगा वो वाला वीडियो। सो यहाँ पे मैंने आ, है ना आईब्रोज़ मुझे थोड़ा लाइट लग रहा था तो मैंने ब्लैक जो काजल थी जो हाथ में आ गया वही बस उससे मैंने थोड़ा और डार्क कर दिया अपनी आईब्रोज़ को। एंड यहाँ पे मैं लगा रही हूँ मस्कारा और इसके बाद मैं लगाऊंगी लिपस्टिक। लिपस्टिक से पहले मैंने वैसलीन लगा ली थी तो ताकि हमारे जो लिप्स है वो ड्राई ना लगे। तो यहाँ पे मैंने इनसाइड की लिपस्टिक ली है, रेड कलर है, जो टमाटो रेड कलर होता है वो वाला। बट मुझे है ना ये कलर नहीं लगाना था, मुझे दो कलर को मिक्स करना था। तो यहाँ पे मैं लिपस्टिक ही लगा रही हूँ चिक पे। एंड इसके ऊपर मैं दूसरा शेड भी लगाऊँगी, लेकिन कौन सा लगाऊँगी मैं बहुत कंफ्यूज हूँ कौन सा लगाऊँ बट फिर मैंने इसके ऊपर है ना एक बरगंडी कलर बोल बोल सकती हूँ। तो ट्राई करना था मुझे मुझे भी नहीं पता था कि पता नहीं कैसा लगेगा कलर, लेकिन जब मैंने वो कलर लगाया तो काफ़ी अच्छा लग रहा था वो कलर। सो मैंने ये दूसरा कलर भी अपने लिप्स पे अप्लाई कर दिया है। एंड यहाँ पे मेरे मिस्टर भी तैयार हो रहे हैं तो मैं उनसे बात भी करती जा रही हूँ, तैयार भी होती जा रही थी। वो बोले थे जल्दी करो, लेट हो रहा है, लेट हो रहा है। तो भी ऐसा बोलो कि मैंने आई शेडो वाई शेडो तो कुछ करा ही नहीं, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा था कि मेरी आँखें सोनी सोनी लग रही है, तो मैंने आँखों पे भी हल्का सा पिंक पिंक कर लिया था आई शेडो की तरह, लिप मतलब लिपस्टिक मैंने ली थी। एंड अब मैं बनाऊंगी हेयर स्टाइल। तो हेयर स्टाइल से मैं सेटिस्फाइड बिल्कुल, मतलब मुझे ऐसा लग रहा था कि मांग टिक्का बहुत बड़ा है, उस हिसाब से हेयर स्टाइल भी ऐसे थोड़े पफ वफ बनाती तो अच्छा लगता, लेकिन मैंने कहा कि हमारे पास इतना टाइम नहीं था तो मैंने फटाफट ये वाले हेयर स्टाइल बना ली, लेकिन मैं बिल्कुल भी सेटिस्फाइड नहीं थी, तो मैं लास्ट में बाल को खोल दूँगी जाते जाते। सो मैंने बिंदी लगा ली है यहाँ पे और अब मैं पहनूंगी इयरिंग्स, और ये भी मैंने ऑनलाइन मंगवाया था, इसका भी मैंने वीडियो बनाया है अलग से, तो ज़रूर देखिएगा वो वाला वीडियो भी। एंड बस ये थोड़ी लटे वटे निकाल दिए मैंने आगे से। अब मैं फटाफट इसके ऊपर का श्रग पहन लूँगी एंड कड़े वगैरह डालना है मुझे तो मैं कड़े भी पहन लूँगी। कड़े में कंफ्यूज कौन से वाले पहनूँ, फिर लास्ट में मैंने बहुत ही अच्छे वाले पीकॉक वाले कड़े पहन लिए थे। ये नाक में मैंने ये भी मैं लोकल मार्केट से लेकर आई हूँ, तो मैं बहुत ही जल्द ये वीडियो लेकर आने वाली हूँ। So yeah I am done. And देखो आप देख सकते हो जाते जाते मैंने फटाफट आँख पे भी कर दिया है। तो जल्दी जल्दी में तैयार होना हो तो मतलब बहुत बड़ा टास्क होता है आपके लिए कि आप, और जल्दी जल्दी में पता है ना मेकअप अगर थोड़ा सा भी बिगड़ जाता है तो पूरा लुक ही कैसा, लेकिन फिर भी ठीक है। देखो अब मैंने बाल खोल दिए तो अब मुझे थोड़ा अच्छा लग रहा है। और ये मैंने अंगूठियाँ पहन ली है, ये कड़े देखो मैं आपको दिखाती हूँ पास से, बहुत ही सुंदर कड़े हैं, बहुत ही सुंदर। इसमें मीनाकारी का काम किया हुआ है एंड स्टोन है, और ये दोनों अंगूठियाँ भी बहुत अच्छी है, बहुत ही बड़ी बड़ी अंगूठियाँ है, मांग टीका से और इयरिंग से बिल्कुल मैच हो रहा था। तो ये है मेरा आउटफिट एंड या आप देख सकते हो ये पूरा मेरा final look and I am happy with my this look. And channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए, जो बेल बटन उसे प्रेस कर दीजिए। And thank you so much for watching my video. Thank you.